हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे अगर आप मान लो कि 12 ज्योतिर्लिंग का प्लान कर रहे हो तो इस वीडियो में पूरे डिटेल में बताएंगे कि ये सारे ज्योतिर्लिंग कहाँ कहाँ पे हैं India में, कौन कौन से स्टेट में है, तो आपको कितने दिन का टाइम लगेगा, इन सब जगहों पे कैसे पहुंचोगे, ये सारा डिटेल आपको इस वीडियो में बताएंगे। फिर हम नंबर ऑफ डेज, मतलब आप मान लो कि बारह ज्योतिर्लिंग जो हिंदू रिलीजन के अनुसार बारह मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलीजियस प्लेस है, तो अगर आप जा रहे हो तो नंबर ऑफ डेज आपको कितना लगेगा। आपको ये भी जानना है कि भाई बेस्ट टाइम टू विजिट आप कब जाओगे, बेस्ट टाइम कब रहेगा, और सबसे इंपॉर्टेंट जो मोस्ट इमोशनल चीज़ है वो Budget, कि आपको खर्च कितना आएगा। तो ओवरऑल इस वीडियो में आपको सारा डिटेल बताएंगे, तो आप लास्ट तक बने रहो, पूरा डिटेल में आपको बताएंगे। देखो अगर आप मान लो कि सबसे जो फेमस अगर आप देखोगे कि बहुत लोग केदारनाथ जाना चाहते हैं, तो मैंने केदारनाथ का वीडियो बनाया था, यहाँ पे लिंक होगा, आप क्लिक करके देख सकते हो। कुछ छः सात लाख लोगों ने अभी तक देखा है, तो जिसमें आप ओवरऑल केदारनाथ या दो धाम या चार धाम पूरा डिटेल उसमें बताया हूँ, तो उसमें अगर आपको डिटेल जानना है तो वो वीडियो आप देख लो। अभी सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई India में जो बारह ज्योतिर्लिंग है वो सारे कौन-कौन से हैं, किस किस स्टेट में है। तो पहला कि आपका सोमनाथ टेम्पल है जो गुजरात में है, फिर Mallikarjuna Jyotirlinga है जो आपका आंध्रा में है, अलग-अलग स्टेट वाइज भी आपको कैटेगराइज करके बताएंगे। फिर महाकालेश्वर टेम्पल है जो मध्य प्रदेश में है, तो मध्य प्रदेश में दो ज्योतिर्लिंग है, एक महाकालेश्वर टेम्पल और एक आपका हो गया ओमकारेश्वर टेम्पल। तो ये मध्य प्रदेश में आपको दो टेम्पल मिल जाता है। और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि देखो अगर आप तोड़ तोड़ के भी करोगे ये सारों को तो कैसे कर सकते हो। फिर एक सबसे इंपॉर्टेंट जो केदारनाथ टेम्पल है, जो लोग बहुत सारे लोग जाते हैं, वो उत्तराखंड राज्य में है। तो केदारनाथ टेम्पल अपने में ही बहुत ही हेक्टिक होता है, तो आप सिर्फ केदारनाथ भी जा सकते हो। महाराष्ट्र में टेम्पल है एक भीमाशंकर हो गया, तो मैप वाइज भी मैं आपको पूरा बताऊंगा, मैप वाइज आप देखना। फिर काशी विश्वनाथ टेम्पल उत्तर प्रदेश में है, जो वाराणसी आप जाते हो तो वो itself is a great place. Trimbakeshwar temple है, जैसे महाराष्ट्र में बता रहा था कि तीन टेम्पल्स हैं, तो त्र्यंबकेश्वर ए, एक दूसरा टेम्पल आप वो देखो। झारखंड में वैद्यनाथ धाम बोलते हैं, झारखंड आप जाओगे ट्रेन से जा रहे हो तो जसीडीह बोल के स्टेशन है, वहां से जा सकते हो। झारखंड में वैद्यनाथ धाम हो गया। तो ओवरऑल आप देखो कि मल्टीपल स्टेट में पूरे India में ये सारे ज्योतिर्लिंग फैले हुए हैं और आप पूरे India का भ्रमण कर सकते हो इसके थ्रू। एक गुजरात में जो दो ज्योतिर्लिंग में से एक है Nageshwar Jyotirlinga, और स्टार्टिंग में आपको मैंने बताया था कि सोमनाथ है। अभी देख लो कि गुजरात में दो हो गया। फिर साउथ में जाओगे तो साउथ में रामेश्वरम जो तमिलनाडु में है, नॉर्थ साउथ सेंट्रल ईस्ट, मतलब पूरे India में फैला हुआ है। आप पूरा India का एक चक्कर लगा लेते हो ये पूरा करते हो तो। कृष्णेश्वर टेम्पल है वो महाराष्ट्र में है। तो ओवरऑल जैसे मैंने तीन महाराष्ट्र के ज्योतिर्लिंग बताया, दो मध्य प्रदेश का बताया, एक आपका उत्तराखंड में बताया, एक उत्तर प्रदेश में बताया, एक आपका झारखंड में बताया, दो गुजरात में है, साउथ में जैसे तमिलनाडु में एक है और एक आंध्रा में। तो ओवरऑल ये बारह ज्योतिर्लिंग है। देखो अभी क्वेश्चन है कि अगर आप ये स्टार्ट करना चाहते हो तो आप मल्टीपल जगह से स्टार्ट कर सकते हो, और जैसे मैंने बताया कि आप पार्ट वाइज तोड़ तोड़ के करना चाहते हो तो तोड़ तोड़ के भी कर सकते हो। मैं तो सजेस्ट करूंगा कि देखो सबसे पहले है कि केदारनाथ आप कर लो। नॉर्मली केदारनाथ आप विंटर में नहीं कर सकते, वहाँ वो बंद हो जाता है फाटक और बहुत ज़्यादा वहाँ पे स्नोफॉल वगैरह होता है। तो आज के डेट में तो आप केदारनाथ विंटर में नहीं जाते। नॉर्मली अगर आप केदारनाथ अलग से भी जाते हो, सिर्फ केदारनाथ जाते हो तो ऋषिकेश या हरिद्वार से आपको थ्री नाइट फोर डेज का ट्रिप आप करते हो। केदारनाथ जब आप कर रहे हो तो नॉर्मली आप जैसे दिल्ली में हो तो दिल्ली से आप हरिद्वार या ऋषिकेश आ जाओ और केदारनाथ का थ्री नाइट फोर डेज का ट्रिप कर सकते हो। जिस तरह से बताया कि ये वीडियो है, यहाँ पे आप पूरा डिटेल में आप केदारनाथ का वीडियो देख सकते हो। बहुत सारे लोगों ने देखा, छह सात लाख लोगों ने अभी तक देखा हुआ है। फिर केदारनाथ आप जब थ्री नाइट फोर डेज में कर लेते हो उसके बाद आप जाओ वाराणसी। तो केदारनाथ करने के बाद आप देहरादून आ जाते हो या आप बेसिकली हरिद्वार से ट्रेन भी मिलती है तो वाराणसी आप जा सकते हो। जैसे भी आप वाराणसी पहुंचो, और अगर आप बोलोगे कि आप फ्लाइट भी लेना चाहते हो तो फ्लाइट भी ले सकते हो, बट आपको ट्रेन बहुत सस्ता पड़ेगा। वाराणसी पहुंच जाते हो, फिर वाराणसी दो नाइट में कर लो। वाराणसी बहुत ईजी है, पहुंचने के बाद वो आपके लिए बहुत ईजी पड़ेगा। एक नाइट आप होटल में रह लो या दो नाइट करोगे तो बेस्ट है, और भी आस पड़ोस की चीजें देख सकते हो। फिर वाराणसी से आप देवघर जाते हो तो देवघर कैसे जाओगे, तो देवघर है कि या तो आप ट्रेन लेके जा सकते हो, जैसे जसीडीह बताया स्टेशन, कार लेके भी जा सकते हो। छः सात घंटे की जर्नी, अगर मान लो कि अगर ट्रेन से जा रहे हो तो आपको दस घंटे जैसा लगेगा, मतलब ट्रेन आपको दस से सोलह घंटे की जर्नी लगेगा। कार से जाओगे तो दस घंटा लगेगा वाराणसी से अगर आप वैद्यनाथ धाम जा रहे हो। अब पहुंचोगे कैसे? नॉर्मली ट्रेन जिस तरह से बता रहा था कि सस्ता तो आपको ट्रेन ही पड़ेगा और कंफर्टेबल भी ट्रेन पड़ेगा, और आज के डेट में बहुत जगह पे फ्लाइट्स मिल जाता है, प्लस फ्लाइट आपको कॉस्टली पड़ेगा। आप देवघर में गए, वहां पे भी आप एक नाइट या दो नाइट रख लो। देवघर से फिर आप बेस्ट है कि आप ट्रेन लेके इंदौर जा सकते हो। इंदौर यानी मध्य प्रदेश। इंदौर अगर आप ट्रेन लेते हो तो आपको देखो बहुत अलग अलग बहुत सारी ट्रेन वहां आपको मिल जाएगा। जैसे आप 26 घंटे से 35 घंटे आपको इंदौर जाने में लगेगा। तो आप इंदौर पहुंच जाते हो, या कुछ लोगों को जैसे इत, इतना लंबा जर्नी नहीं करना है तो फिर आप जैसे फ्लाइट वगैरह भी ले सकते हो, जैसे फ्लाइट लेके अहमदाबाद या मुंबई चले जाओ। ऑल्टरनेटिव जैसे मैप के थ्रू आप देखोगे, इस तरह से मैप से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप चाहो तो आप प्लान अपना चेंज भी अकॉर्डिंगली कर सकते हो। तो मैं बेस्ट सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप देवघर से इंदौर पहुंच जाओ, जो छब्बीस से पैंतीस घंटा आपको ट्रेन में लगेगा। जब आप इंदौर पहुंच गए तो फिर वहां पे आपको बहुत नजदीक नजदीक में बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएगा। अब इंदौर पहुंच गए आप, वहां पे दो ज्योतिर्लिंग कवर करके फिर आप वहां से अहमदाबाद चले जाओ। तो इंदौर से आपको अहमदाबाद अराउंड आठ घंटे लगेगा, आठ से नौ घंटे लगेगा ट्रेन से। वहां बहुत सारी ट्रेन आपको मिल जाएगी, या अगर आपको कार से भी जाना है तो कार आपको सात से दस घंटे में आप इंदौर से अहमदाबाद, फिर अहमदाबाद जाने के बाद वहां से आप फिर दो ज्योतिर्लिंग कवर करोगे। वो कवर करने के बाद फिर आप अहमदाबाद से, ये जैसे मैं मैप से पूरा एक्सप्लेन कर रहा हूँ, अहमदाबाद से आप चले जाओगे नासिक, नासिक जाओगे, फिर वहां से आप एक ज्योतिर्लिंग करोगे, कवर करोगे। उसके बाद आप चले जाओगे शिरडी, शिरडी में आप दो ज्योतिर्लिंग कवर करने के बाद फिर आप पुणे पहुंच जाओगे। फिर पुणे से आपको मदुरई के बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। पुणे से आप मदुरई पहुंच जाओ तो मदुरई की फ्लाइट भी है मुंबई वगैरह से, आप चाहो तो मुंबई भी जाके मदुरई जा सकते हो। मदुरई से फिर आप मदुरई आप ट्रेन से जा सकते हो। फिर मदुरई से आप रामेश्वरम कार से चले जाओ या ट्रेन से चले जाओ, ट्रेन भी है मदुरई से रामेश्वरम का। तो रामेश्वरम एक ज्योतिर्लिंग है, वहां पे आप ज्योतिर्लिंग का दर्शन करके फिर आप चाहो तो मदुरई आप बैक आ जाओ। मदुरई से फिर आप किसी तरह से हैदराबाद पहुंचो, या आपको हैदराबाद की फ्लाइट मिल जाती है रामेश्वरम से, तो आप हैदराबाद आ सकते हो। फिर हैदराबाद से आप फिर श्रीशैलम जाते हो और लास्ट ज्योतिर्लिंग करते हो। तो ओवरऑल आपने टोटल ये बारह ज्योतिर्लिंग कवर कर लिया। तो अब आगे मैं बताऊंगा कि देखो अगर आप जा रहे हो तो आपको कितना दिन लगेगा और होटल कहाँ कहाँ पे आप लोगे, राइट। तो होटल आप मेजरली जब आप केदारनाथ कर रहे हो तो आप होटल लोगे गुप्तकाशी में, ठीक है, केदारनाथ के यात्रा के दौरान। फिर एक वाराणसी में होटल लोगे, तो आप जब होटल बुक करोगे तो कहाँ कहाँ पे बुक करोगे तो वो बता रहा हूँ। तो एक वाराणसी में बुक करोगे, झारखंड में बैद्यनाथ धाम में आप एक बुक करोगे, फिर इंदौर में बुक करोगे, इन मध्य प्रदेश में, फिर आप द्वारका में बुक करोगे, ये आपका गुजरात आ गए, फिर सोमनाथ में एक नाइट बुक करोगे, फिर आप नासिक में फिर बुक करोगे, नासिक के बाद आप शिरडी में बुक करोगे और रामेश्वरम में बुक करोगे और हैदराबाद में बुक करोगे। तो ओवरऑल आप देखो कि मैंने बताया कि आप कहाँ कहाँ पे आपको होटल बुक करना पड़ेगा ये बारह ज्योतिर्लिंग कवर करने के लिए। अब मैं बताऊंगा कि देखो मतलब ये ट्रिप का जो कॉस्ट कितना होगा आपका, तो कॉस्ट ऑफ द ट्रिप मतलब देखो ये नॉर्मली बहुत लंबा ट्रिप होगा, मतलब बारह ज्योतिर्लिंग कवर कर रहे हो, थ्री नाइट फोर डेज। अगर आप मान लो कि हरिद्वार पहुंच गए हो या ऋषिकेश में हो या देहरादून में हो, तो वहां दिल्ली से अगर आप मान लो स्टार्ट कर रहे हो तो थ्री नाइट फोर डेज या फोर नाइट फाइव डेज तो आपको वहां ही लग जाएगा। तो ओवरऑल जो हमारा कैलकुलेशन है कि देखो around total twenty two days to twenty five days, आपको बीस से पच्चीस दिन, मतलब ये पकड़ के चलो कि तीस, मतलब एक महीने का प्लान है ये, बीस मतलब बाईस से पच्चीस दिन तो लगेगा। अब क्वेश्चन है कि आपका खर्च किस तरह से, अगर आप बाईस से पच्चीस दिन का ले रहे हो टोटल, अभी देखो कि पर डे आपका स्टे अगर मतलब होटल में रह रहे हो तो आपको पर दिन मतलब ढाई हजार से तीन हजार होटल और गाड़ी का लगेगा। मतलब होटल अगर मान लो कि आप एक बेसिक डिसेंट होटल ले रहे हो और एमएपी प्लान बोलते हैं जिसमें आपको ब्रेकफास्ट और डिनर देता है, लंच आप बाहर भी कर सकते हो, डेढ़ हजार रुपए तो आपका मान लो कि होटल और खाने का पड़ जाएगा पर दिन, अगर एक डिसेंट सा कर रहे हो। अगर चाहो तो और भी इसे गिरा सकते हो। और गाड़ी वगैरह हर जगह आपको रेंट आउट करना पड़ेगा। अगर चार लोग हो तो आपको पर दिन पर बंदा हर एक आदमी के लिए डेढ़ हजार रुपए गाड़ी लगेगा। अगर मान लो आप इनोवा या छोटी गाड़ी ले रहे हो, बेटर की इनोवा ले लो, चार या पांच लोग रहोगे तो आपको बारह सौ से सत्रह सौ के बीच में नॉर्मली पकड़ लो डेढ़ हजार रुपए पर डे आपका गाड़ी का लगेगा। ये दोनों को मिला लोगे तो मतलब ढाई हजार से तीन हजार रुपए पर डे आपका लगेगा। तो नॉर्मली बाईस दिन से पच्चीस दिन का अगर आप कैलकुलेशन करोगे तो ये पकड़ के चलो कि आपको साठ हजार से पचहत्तर हजार रुपए का, जिसमें ट्रेन या फ्लाइट टिकट इंक्लूडेड नहीं है, आपको पड़ जाएगा पर पर्सन अगर आप चार या पांच लोग हो, जिसमें आप बाईस से पच्चीस दिन तक घूम रहे हो, राइट, जिसमें आपका फूड हो गया, कार हो गया। हाँ, और इसमें अजम्पशन ये है कि आप चार लोग हो, अगर आप कम लोग होगे फिर छोटी गाड़ी लोगे तो आपको कॉस्टली पड़ेगा। और ट्रेन के टिकट्स जो आप जैसे ले रहे हो, मान लो कि आप दिल्ली से हरिद्वार आ रहे हो या बस लेके आ रहे हो, या मान लो कि जिस तरह से बताया कि आप इंदौर जा रहे हो वैद्यनाथ धाम से, तो इस तरह की ट्रेन आप लोगे ना, और जब इंदौर से आप जब जा रहे हो अहमदाबाद जा रहे हो, ये सारा ट्रेन जर्नी आपको पड़ जाएगा, ये पकड़ के चलो कि सात से आठ हजार रुपए। अगर आप थ्री एसी ले रहे हो या थोड़ा स्लीपर ले रहे हो, मौसम के हिसाब से है, तो ये पकड़ के चलो कि ओवरऑल आपका जो बजट आने वाला है ये सारा मिला के आप जोड़ोगे तो पैंसठ से अस्सी हजार या पचासी हजार रुपए लगेगा ही। मतलब अगर बहुत कमाओगे तो पचपन हजार, मतलब एकदम आ, मतलब बहुत ही बेसिक होटल में रह रहे हो पर थोड़े अच्छे से रह रहे हो तो ये पकड़ के चलो कि पचहत्तर से अस्सी हजार रुपए आपको लग जाएगा। अब इसमें अगर फ्लाइट इंक्लूड करोगे तो फ्लाइट जब अगर इंक्लूड करोगे तो आप ये पकड़ के चलो कि आपको पच्चीस से पैंतीस हजार रुपए फ्लाइट में एक्स्ट्रा लग जाएगा। जहां पे आपको वहां सात से आठ हजार रुपए ट्रेन में लग रहा था, यहाँ पे पच्चीस से पैंतीस हजार रुपए फ्लाइट में लग जाएगा। तो ओवरऑल अगर आप देखो कि एक डिसेंट कर रहे हो, टू स्टार या थ्री स्टार होटल लेके कर रहे हो, तो आपको ये पकड़ के चलो कि पचहत्तर से अस्सी हजार रुपए आपका फूड गाड़ी में लग जाएगा। आठ हजार रुपए आपका मतलब ट्रेन और ये सारी चीजें पकड़ के पकड़ लो, मैं थोड़ा हायर साइड पे ले रहा हूँ, पाँच हजार में भी हो सकता है ये, eighty five thousand to ninety thousand आपका लग जाएगा, राइट। यही चीज अगर आप फ्लाइट से करोगे तो आपको पच्चीस हजार और लग जाएगा, यानी कि आपका एक लाख बीस, एक लाख पैंतीस हजार रुपए ये बारह ज्योतिर्लिंग कवर करने में आपको India में लग जाएगा। टोटल बाईस नाइट से पच्चीस नाइट या तीस नाइट तक बाहर रहोगे। अब इसको चाहो तो मतलब पार्शियल भी कर सकते हो। नॉर्मली जैसे मैप के थ्रू आपको समझ आ जाता है कि महाराष्ट्र में तीन ज्योतिर्लिंग है, गुजरात में दो है और मध्य प्रदेश में दो है। तो अगर ये सारे ज्योतिर्लिंग को हम मिलाएंगे, अहमदाबाद से स्टार्ट कर लो या इंदौर से स्टार्ट कर लो, गुजरात का दो, महाराष्ट्र का तीन, पांच हो गया, मध्य प्रदेश का दो, तो सात ज्योतिर्लिंग एक बार में ही कर सकते हो। जैसे अब ईस्टर्न पार्ट का करना है तो आप बेसिकली जैसे केदारनाथ से स्टार्ट किए और फिर उसके बाद वाराणसी चले गए, वाराणसी के बाद आप झारखंड चले गए, वैद्यनाथ धाम, तो ये सारा आपने कर लिया, तो तोड़ तोड़ के भी आप कर सकते हो। तो ओवरऑल आपको देखो, मैंने इस वीडियो में सारा आइडिया दिया कि किस किस स्टेट में कौन कौन से ज्योतिर्लिंग है और आप कैसे जा सकते हो। एक मोटा मोटा स्ट्रक्चर दिया और मैप के थ्रू दिया। जैसे आप इन द सेंस कि अगर आप साउथ India जा रहे हो तो नॉर्मली आप एज्यूम करो कि आप ज्योतिर्लिंग के साथ और भी चीज़ अगर मिक्स करना चाहते हो, जैसे अगर आप मान लो कि रामेश्वरम जा रहे हो तो रामेश्वरम के साथ आप मदुरई जोड़ सकते हो, कन्याकुमारी जोड़ सकते हो, कल बहुत लोग ईशा फाउंडेशन जाते हैं तो कोयम्बतूर भी जा सकते हो। अगर आपको सिर्फ ज्योतिर्लिंग कवर करना है तो आप ऐसे कर सकते हो, मिक्स मैच करना है तो आप दूसरे जो रिलीजियस प्लेसेस हैं वो भी कर सकते हो। तो ओवरऑल आपको आइडिया लग गया कि आपका कैसा खर्च रहेगा। अगर आप इसको मल्टीपल जैसे दूसरे रिलीजियस प्लेसेस से कर रहे हो या तोड़ के कर रहे हो तो वो आपको कंफर्टेबल बैठेगा। और ये चीज़ अगर आप ये सारे हेडेक और ये प्लानिंग वगैरह वगैरह नहीं लेना, जैसे मैंने पूरा बता दिया कि भाई ये इन सब जगह पे आप होटल्स बुक कर सकते हो, तो क्लियर आप ये सारे होटल ढूंढ के बुक कर सकते हो। अगर ये सब पचड़ा पे नहीं घुसना है आपको, और ये मान लो कि हम भी ये सारा कुछ कराते हैं सिमिलर प्राइस रेंज पे और हमारी एक्सपर्टीज है, तो डेफिनेटली आप हमसे भी करा सकते हो। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपके टाइम के लिए। Thank you.